Hello my dear students, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं grade10 ट्रिग्नोमेट्री के प्रॉब्लम सम्स। तो चलिए शुरू करते हैं। From the top of a building 60 metre high, तो सपोज ए बी जो है ये हमारा बिल्डिंग है जिसकी की हाइट है 60 metres. The angle of depression of the top and bottom, तो एंगल ऑफ डिप्रेशन मतलब हम हमारी आई लेवल से नीचे की ओर देख रहे हैं। तो ये जो लाइन मैंने डॉट डॉट यहाँ पे ड्रॉ करी है वो है आई लेवल, ओके। तो ये आई लेवल से हम नीचे की तरफ देख रहे हैं। कहाँ पे देख रहे हैं? एक टावर में देख रहे हैं। तो सी डी है सपोज हमारा एक टावर, तो हम एक बिल्डिंग में खड़े हैं पॉइंट बी पे और हम नीचे एक टावर को देख रहे हैं जो हमारी आई लेवल से नीचे है, इसलिए वो होगा angle of depression of the top and bottom of a tower. तो टॉप एंड बॉटम, सो पहले टॉप है फिर बॉटम है, are observed to be 30 degree and 60 degree. तो क्वेश्चन में पहले हमको दिया है डिप्रेशन ऑफ द टॉप, तो 30 जो है वो टॉप का हुआ, तो हमारी जो आई लेवल से, अ, टॉप, अ, जो फर्स्ट है वो टॉप की जो लाइन है वो होगी 30 डिग्री यहाँ पे, एंड बॉटम इज 60 डिग्री, तो ये जो एंगल होगा हमारा वो 60 डिग्री होगा। Find the height of the tower, तो ये हमारा टावर है, इसका हमें हाइट निकालना है, सी डी का हमें हाइट निकालना है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया है कैसे करना है ड्रॉ। क्वेश्चन पढ़ के ये डायग्राम कैसे ड्रॉ करना है वो आपको समझ में आ गया है। अब हमें क्या करना है, कुछ चीज़ें हैं जो ड्रॉ करनी होती है और कुछ चीज़ें हैं जो, अ, डायग्राम में अज्यूम करके लिखना होता है। तो ट्रिग्नोमेट्री के सम्स में हम इस तरीके से जो भी अज्यूम करते हैं तो वो मैं आपको समझा रही हूँ डायग्राम के साथ। तो चलिए समझते हैं कैसे करना है इसको। तो यहाँ पे है हमारा first point, let A B be the building. तो ए बी क्या है हमारा, बिल्डिंग है। C D be the tower, C D क्या है हमारा, टावर है। एंगल बी डी ई, ये जो एंगल हुआ बी डी ई, अब हमें क्या करना है, angle of elevation, sorry angle of depression को हमें एंगल ऑफ एलिवेशन में कन्वर्ट कर देना है। तो यहाँ पे जो ये हमारा एंगल था, सपोज यहाँ पे लेते हैं एफ, एफ बी डी, ये हमारा थर्टी डिग्री दिया है, और बी डी और ई, ये भी, ये एंगल और एफ बी डी, ये एंगल हमारा ऑल्टरनेट एंगल होता है। तो एंगल हमारा बी डी ई भी क्या हो जाता है, थर्टी डिग्री। तो हमेशा एंगल ऑफ डिप्रेशन को एंगल ऑफ एलिवेशन में कन्वर्ट करना होता है। सिमिलरली जो हमारा एंगल है ये एफ एफ बी सी, ये जो एंगल है हमारा एफ बी और सी, ये हमारा क्या है, थर्टी डिग्री, जो बॉटम की तरफ जा रहा है। तो वो ऑल्टरनेट एंगल किसके साथ हुआ, बी सी ए के साथ। बी सी ए के साथ ऑल्टरनेट में आ रहा है, तो हमारा बी सी ए भी क्या हो जाएगा, सिक्सटी। तो ये सिक्सटी और ये सिक्सटी। इस तरीके से हम पहले हमारा जो डिप्रेशन ऑफ एंगल दिया है, एंगल ऑफ डिप्रेशन, उसको हम एंगल ऑफ एलिवेशन में कन्वर्ट कर देंगे। तो आई होप आपको कन्वर्ट कैसे करना है वो समझ में आ गया है। तो अब angle B D E is equal to thirty, B D E thirty आ गया हमारा by converting depression, angle of depression into angle of elevation, यहाँ पे thirty. And angle B C A equal to sixty, B C A हमारा हो गया सिक्सटी डिग्री। यहाँ पर ए बी क्वेश्चन में दिया है हाइट ऑफ द बिल्डिंग क्या है, सिक्सटी मीटर्स, और हमें क्या ड्रॉ करना है, डी ई को पैरेलल ड्रॉ करना है ए सी से या सी ए, सी ए और ए बी डी ई जो है वो पैरेलल है। और क्या है इसका हम सपोज ले लेते हैं एक्स मीटर्स, ए सी की value A C equal to D E equal to X metres, क्योंकि पैरेलल है तो सेम उसका वैल्यू रहेगा एक्स मीटर्स दोनों का। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन का डायग्राम अकॉर्डिंग टू जो भी हमने अज्यूम किया है वो समझ में आ गया है। अब हम क्या करते हैं, अब हम सॉल्व करना शुरू करेंगे। तो from right triangle C A B, तो कौन सा ट्रायंगल हम लेंगे पहले, सी ए बी, ये जो राइट ट्रायंगल है वो हम ले रहे हैं पहले। उसमें हम क्या लेंगे, हम लेंगे कॉट, कॉट यहाँ पे थीटा का वैल्यू है सिक्सटी, तो कॉट सिक्सटी लेंगे। कॉट सिक्सटी, कॉट कैसे होता है, C A base upon perpendicular, base upon perpendicular, तो ए सी या C A upon A B is equal to cot theta की वैल्यू क्या है सिक्सटी, तो कॉट सिक्सटी। इस तरीके से हम पहले ये वाला एंगल, ये वाला ट्रायंगल लेंगे। तो अब हमें इसमें कौन सी वैल्यू पता है, हमने एज्यूम करी है ए सी की वैल्यू हमने एक्स मीटर अज्यूम करी है और ए बी हमको क्वेश्चन में दिया है सिक्सटी मीटर्स। कॉट सिक्सटी की वैल्यू हमें टी रेशियोज टेबल में से फाइंड आउट करके लिखना होता है, या जो हमको लर्न होता है उसमें से याद करके लिखना होता है। टी रेशियोज का टेबल तो आपको एकदम मुंह पे लर्न होना चाहिए क्योंकि वो बार बार यूज़ होता है यहाँ पर। तो इस तरीके से यहाँ पे ये मैंने लिखा है। तो ए सी की वैल्यू है एक्स, ए बी सिक्सटी और कॉट सिक्सटी का वैल्यू आता है one upon root three. Next क्या करेंगे, ये ये सिक्सटी जो है लेफ्ट हैंड साइड में डिनोमिनेटर में है, राइट हैंड साइड जाएगा तो न्यूमरेटर में चला जाएगा। तो x equal to sixty upon root three. अब रूट यहाँ पर फिर उसको कैसे सॉल्व करना है, तो वो जो सिक्सटी रूट थ्री हो जाएगा मल्टीप्लाई करने से, और नीचे root three into root three होता है तो वैल्यू आती है। अब थ्री से तो एक्स का वैल्यू हमें क्या मिला, ट्वेंटी रूट थ्री। एक्स क्या था हमारा, A C is equal to D E is equal to x metres. तो ए सी का वैल्यू क्या आया हमारा, x equal to twenty root three. तो मैंने यहाँ पे लिखा है ऑलरेडी कि ये हमारी हुई इक्वेशन वन। नेक्स्ट ट्रायंगल हम कौन सी ले रहे हैं, ट्रायंगल बी ई डी। तो अब ये जो ट्रायंगल हम ले रहे हैं तो मैं आपको डायग्राम में एक बार समझा देती हूँ कैसे करना है उसको। तो चलिए देखते हैं। तो कौन सा ट्रायंगल है, बी ई डी, ये वाला ट्रायंगल है हमारा। तो इसमें क्या करेंगे, B E upon D E, B E upon D E is equal to tan thirty. B E क्या है हमारा, हाइट, डी ई क्या है, बेस। तो height upon base is tan theta क्या है यहाँ पे थर्टी, तो इसलिए टेन थर्टी लेंगे। बी ई की वैल्यू क्या है हमारी यहाँ पर, हमको नहीं मालूम है। डी ई की वैल्यू क्या है हमको मिली है फर्स्ट इक्वेशन सॉल्व करके ट्वेंटी रूट थ्री, वो लेंगे, और टेन थर्टी की वैल्यू हमें टी रेशियोज टेबल में से लिखना है। तो इस तरीके से ये वाला ट्रायंगल लेंगे और उसको हमने इस तरीके से लिख दिया है। तो B E upon D E क्या है हमारा, twenty root three, tan thirty क्या है, वन अपॉन रूट थ्री, जो हम टी रेशियोज के टेबल में से लेंगे।
अब क्या twenty root three upon three, root three root three cancel, तो बी ई की वैल्यू क्या आई हमारी? ट्वेंटी मीटर्स। बी ई की वैल्यू क्या आई? ट्वेंटी मीटर्स। अब ये बी ई क्या है हमारा, चलिए देखते हैं डायग्राम में एक बार। बी ई क्या है, तो यहाँ पे हमारा बी ई मिला हमको, ये क्या मिला हमारा? बी ई ट्वेंटी मीटर्स मिला। तो टोटल हमारी हाइट क्या है? सिक्सटी मीटर्स। बी ई क्या है हमारा? ट्वेंटी मीटर्स। तो सिक्सटी माइनस ट्वेंटी क्या, ए ई क्या हो जाएगा हमारा? फोर्टी मीटर्स। ए ई हमारा क्या हो जाएगा? फोर्टी मीटर्स। तो जितना हमारा ए ई है उतना ही हमारा सी डी है। ओके, तो हमें हाइट ऑफ द टावर निकालना है, हमें हाइट ऑफ सी डी निकालना है। तो अगर हम ए ई की वैल्यू निकालते हैं, same will be the value of C D. तो ए ई की वैल्यू हमारी निकली यहाँ पे फोर्टी, क्योंकि हमारा हाइट ऑफ द टावर दिया है, और बी ई की वैल्यू निकली हमारी ट्वेंटी। तो सिक्सटी माइनस ट्वेंटी इज फोर्टी, तो A E is forty and that's why C D will also be forty. So height of the tower will be forty. बस, तो यही चीज़ मैंने इक्वेशन के फॉर्म में यहाँ पे लिखी है। अ, तो इस तरीके से, तो C D is equal to A E is equal to A B minus B E, पूरा A B minus small part B E, तो आया फोर्टी हमारा। Hence the height of the tower is forty metres. देखिए यहाँ पे, तो हाइट ऑफ द टावर्स हमारी क्या आई? फोर्टी मीटर्स आई। इस तरीके से यहाँ पे लिखा है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया है क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, समझ में आते हैं, तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। Thank you and thanks for watching.